फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं onetouch app के बारे में। onetouch app kya hai और कैसे यूज करें। onetouch app में आपको अलग अलग सर्वर मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं onetouch app को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इसे प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इसे ओपन करना है। तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टार्ट में क्लिक कर देना है। उसके बाद अलाउ में आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कुछ देर के लिए वेट करना होगा। और यहाँ पर सर्वर कनेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जो अभी इसका स्टेटस है ये कनेक्ट नहीं है, तो यहाँ पर अभी हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर जो सर्वर है वो कनेक्ट हो चुका है। कौन सा सर्वर कनेक्ट हुआ है वो भी देख सकते हैं। यहाँ पर से आपको मिलेगा नेटवर्क टेस्ट का ऑप्शन। यहाँ पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो नेटवर्क स्पीड है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड स्पीड, यहाँ से अपलोड स्पीड देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर टाइम बढ़ाना चाहते हैं, थर्टी मिनट है, एक घंटा बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद एक ऐड चलेगा, उस ऐड को देखने के बाद यहाँ पर आपको गोट it में क्लिक कर देना है। इस तरह से यहाँ जो टाइम है ये बढ़ जाएगा। अभी हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर स्मार्ट कनेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर से आपको सर्वर लिस्ट मिलेगा। यहाँ पर है सर्वर लिस्ट, अभी हम इसे बैक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आपको privacy policy, term of service, notification, इस तरह से आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर जो सर्वर कनेक्ट है इसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको फिर से क्लिक कर देना है और यहाँ पर कुछ देर वेट करना होगा। इस तरह से जो सर्वर है वह डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सर्वर है डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.